आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं Google Business Profile के वेरिफिकेशन के बारे में। देखिए, Google Business Profile का जो वेरिफिकेशन है वो कई बार बहुत डिफ़िकल्ट हो जाता है। कुछ कुछ चीज़ें ऐसी हो जाती हैं जिससे वेरिफिकेशन बहुत लंबा हो जाता है और कई बार तो हमारी जो बिजनेस प्रोफाइल है वो सस्पेंड तक हो जाती है वेरिफिकेशन फेल्ड होने की वजह से बार बार। तो आज हम ये समझेंगे कि वेरिफिकेशन को सबसे पहले आसान किस तरह से आप बना सकते हैं, बहुत ही सिंपल किस तरह से आप बना सकते हैं और कौन-कौन से वेरिफिकेशन के मेथड्स होते हैं, उनमें से कौन सा मेथड किस तरह से काम करता है और क्या-क्या आपके पास होना चाहिए ताकि आपका जो वेरिफिकेशन है वो पहली बार में ही हो जाए। अगर पहली नहीं तो दूसरी, तीसरी, जितनी भी मतलब जब भी आपको जो भी ऑप्शन मिलता है उसमें आपका वेरिफिकेशन सक्सेसफुल हो जाए, तो वो क्या चीज़ें हैं जिसका आपको ध्यान रखना चाहिए। आ, क्योंकि ज़रूरी नहीं है कि हर बार आ, पहली बार में ही आपका जो वेरिफिकेशन है वो हो जाए, क्योंकि इसके अंदर बहुत सी चीज़ें मैटर करती हैं। कई बार गूगल जो है वो बिना किसी वेरिफिकेशन स्टेप के भी आपकी प्रोफाइल को वेरीफाई कर देता है। कई बार फ़ोन से वेरीफाई हो जाती है, कई बार वीडियो अपलोड करने से, तो कई बार लाइव कॉल से जो है प्रोफाइल जो है वो वेरीफाई होती है। तो वो सारे तरीके जो हैं वो हम आज के इस वीडियो के अंदर देखने वाले हैं। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि वेरिफिकेशन के मेथड्स कौन-कौन से हैं। देखिए, तो सबसे पहला जो मेथड है वो है पोस्ट कार्ड का। ये सबसे ओल्डेस्ट मेथड आप इसको कह सकते हैं। पहले जिस पर्टिकुलर लोकेशन का एड्रेस आपने फिल किया होता था वहाँ पर एक पोस्ट कार्ड गूगल की तरफ से सेंड किया जाता था। बट अभी विद the time ये मैसेज जो, ये जो तरीका है वो ज़्यादा यूज़ नहीं होता, बट अभी भी होता है कहीं कहीं कुछ कुछ जगहों पर। नेक्स्ट आपका है फ़ोन या एसएमएस वेरिफिकेशन। तो कई बार जब गूगल को लगता है कि ये वेरिफिकेशन मतलब बिजनेस लेजिटिमेट है और सब चीज़ें होती हैं, तो वो फ़ोन और एसएमएस के थ्रू भी सिंपली वेरीफाई आपके बिजनेस को कर लेता है, ज़्यादा डिटेल में इसको जाने की ज़रूरत नहीं पड़ती। इसके बाद आपका ईमेल वेरिफिकेशन भी हो सकता है। सिंपली गूगल आपको ईमेल सेंड करेगा और वहाँ से आपका वेरीफाई हो जाता है। एक है इसके अंदर इंस्टेंट वेरिफिकेशन। तो ये वेरिफिकेशन जो है उन लोगों के बिजनेस होता है जिन्होंने अपने अपनी वेबसाइट को गूगल जो है सर्च कंसोल के साथ लिंक किया हो, गूगल एनालिटिक्स के साथ लिंक किया हो। तो ये चीज़ें अगर आपने करके रखी हैं तो कई बार इंस्टेंट वेरिफिकेशन भी हो जाता है, बट इसकी कोई गारंटी नहीं है। तो वहाँ पर भी इंस्टेंट वेरिफिकेशन आपका हो सकता है बिना किसी और मेथड की, जो है सिंपली वेरीफाई आपका बिजनेस हो सकता है। उसमें हालांकि कुछ आपकी वेबसाइट अगर थोड़ी पुरानी हो, इंडेक्स हो, सबमिटेड हो जीएससी के अंदर, तो वेरिफिकेशन जो है वो आसान रहता है। इसके बाद हमारा आता है वीडियो रिकॉर्डिंग। तो कई बार आप जो है वीडियो रिकॉर्ड करके भी अपलोड कर सकते हैं और उस मेथड से भी जो है आपका जीबीपी वेरीफाई होता है। इसके अलावा लाइव कॉल का भी एक नेक्स्ट मेथड जिसमें जो है गूगल मीट के थ्रू गूगल के जो रिप्रेजेंटेटिव्स हैं वो आपको कॉल करते हैं और आपको जो जो स्टेप वो करने को बोलते हैं वो आपको फॉलो करने पड़ते हैं। हालांकि वीडियो रिकॉर्डिंग में दो तीन चीज़ें आपको करनी पड़ती हैं, बट लाइव कॉल के अंदर वो अपनी मर्जी से दो तीन चीज़ें, हालांकि वो वही होती हैं, बट वो अब वो बताते चाहते हैं आपको कि आप इस तरह से कीजिए, तो वो आपको फॉलो करना रहता है। एक मेथड है फ़ोटो अपलोड। ये मेथड सिर्फ सर्विस बिजनेसेस के लिए रहता है, बट मोस्टली अवेल अनअवेलेबल रहता है, ज़्यादातर टीयर वन कंट्रीज़ के अंदर ही आप इसको कह सकते हैं। तो वहाँ पर जो सर्विस बिजनेस है जिनके पास कोई फिजिकल लोकेशन नहीं है, तो वो अपने टूल्स और इन चीज़ों की जो फ़ोटो है वो भी अपलोड करके अपने बिजनेस को वेरीफाई करवा सकते हैं। यहाँ पर मैंने दो तरह के बिजनेसेस के बारे में बात की है जो हम नीचे अभी देखेंगे कि सर्विस बिजनेस और हाइब्रिड बिजनेस में दोनों में वेरिफिकेशन का मेथड अलग रहता है। हाइब्रिड का मतलब हो गया जो सर्विस भी देते हैं और जिनके पास फिजिकल लोकेशन भी है, ठीक है। और यहाँ पर जो हम जीबीपी वेरिफिकेशन के मेथड देख रहे हैं वो लगभग फिजिकल स्टोर्स के लिए तो अवेलेबल के लिए एप्लीकेबल होते ही हैं और हाइब्रिड के लिए भी एप्लीकेबल होते हैं, लेकिन सर्विस बिजनेस में थोड़ा सा डिफरेंट रहता है, तो वो भी हम इसके अंदर अभी इस वीडियो के अंदर ही आगे देखेंगे। सर्विस बिजनेस का मतलब हो गया जैसे जो लोग प्लम्बर हैं जिनके पास कोई खुद का लोकेशन नहीं है बट वो दूसरी लोकेशन पे जाके प्लम्बिंग करते हैं, या फिर कोई ऐसा बिजनेस हो गया जो क्लीनिंग वगैरह करते हैं, तो वो भी इसके अंदर आते हैं, ठीक है। तो पहले सबसे पहले आपको जो बिजनेस नेम है should be exactly what is on your signage and logo. आपने जब Google business profile क्रिएट करनी है तो बिजनेस का जो नाम है वो वही रखना है जो आपके साइनेज यानी कि बोर्ड के ऊपर लगा हुआ है। बोर्ड दुकान की या फिर कहीं पे भी जो आपकी लोकेशन है वहाँ पे बहुत इंपॉर्टेंट जो है हो है, क्योंकि गूगल वो साइनेज देखता ही देखता है। तो आपको अपने जहाँ पे भी आपका शॉप है वहाँ पर एक बोर्ड लगा के रखना है, वहाँ पर आपका जो बिजनेस का नेम है हो सके तो उसका एड्रेस और उसका फ़ोन नंबर भी वहाँ पर अगर आप लिख कर रख देंगे तो वेरिफिकेशन काफ़ी ईजी हो जाती है। लोगों पे जो नाम है वही आपका नेम आपके बिजनेस के नेम के साथ होना चाहिए। हालांकि लोगों में हम थोड़ा बहुत ऊपर नीचे कर देते हैं तो लोगों को आप इग्नोर कर सकते हैं, पर साइनेज के ऊपर जो नाम है वही आपकी बिजनेस प्रोफाइल का नेम भी होना चाहिए। अब अगर आपके पास एक वेबसाइट है, हालांकि ये मस्ट रिक्वायरमेंट नहीं है, ये वो चीज़ें हैं, बिजनेस नेम वाला पहला तो मस्ट ही है, बट वेबसाइट एक मस्ट पार्ट नहीं है, बट अगर है तो बहुत ही इजी हो जाएगा, ठीक है। तो इसके अंदर आपके पास वेबसाइट है और उस वेबसाइट पे आपने फुटर के अंदर बिजनेस का नेम, एड्रेस, ये सब चीज़ें एंटर करके रखी हुई हैं, फ़ोन नंबर वगैरह। तो यहाँ पर मैंने सिर्फ एड्रेस लिखा है, बट यहाँ पर आप तीनों चीज़ें इंपॉर्टेंट मानिए, नाम, एड्रेस और फ़ोन नंबर, ये तीनों चीज़ें वहाँ पर अगर हैं तो भी आपका वेरिफिकेशन काफ़ी आसान हो जाएगा अगर आपने वेबसाइट को वहाँ पर ऐड कर दिया है। और जीएससी जीए वेरिफिकेशन अगर आपने कर रखा है तो आप इंस्टेंट वेरिफिकेशन के लिए भी एलिजिबल हो सकते हैं, आपको किस कुछ अलग से वेरीफाई करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, आपका जो प्रोफाइल है वो सीधा ही जो है वेरीफाई हो जाएगा। कुछ पर्टिकुलर बिजनेसेस रहते हैं जिनमें ज़्यादा चांसेस होते हैं कि वो वीडियो रिकॉर्डिंग या फिर लाइव कॉल के लिए जाए।
जैसे कि प्लम्बिंग वगैरह के कुछ बिजनेस हैं, एचवैक बिजनेस हैं, ये कुछ ऐसी कैटेगरी है, एक पर्टिकुलर कैटेगरी आती है जिसमें गूगल को लगता है कि ये लोग ज़्यादा मतलब सही तरह से फिलिंग नहीं करते या स्पैम करते हैं, या कुछ ये दो तीन कैटेगरीज हैं जिसमें बहुत ज़्यादा वेरिफिकेशन की दिक्कत रहती है। तो वेरिफिकेशन थोड़ा सा हार्ड होता है और प्रोसेस भी थोड़ा सा कई बार लंबा हो जाता है। तो इसके बाद हमारा आता है डोमेन स्पेसिफिक ईमेल। तो अगर आपके पास एक वेबसाइट है तो आप एक डोमेन स्पेसिफिक ईमेल बना लें। डोमेन स्पेसिफिक ईमेल का मतलब है जैसे कि A B C at the rate domain dot com, domain यानी कि आपकी वेबसाइट का नेम डॉट कॉम पे अगर आपने बना रखा है या dot in dot O R G, वो जो भी हो सकता है, तो उसके थ्रू अगर आप वेरिफिकेशन करते हैं बजाय अपनी जीमेल के वेरिफिकेशन करने के, तो भी वेरिफिकेशन बहुत ईजीली होता है। ठीक है, तो अगर डोमेन है मतलब वेबसाइट है तो ही डोमेन होगा, और डोमेन होगा तो वेरिफिकेशन ईजी हो जाएगा। तो ये दोनों ही वेबसाइट के होने के बाद की चीज़ें हैं। नेक्स्ट इसके अंदर आता है जीमेल ऑलरेडी मैनेजिंग जीबीपी। अब ये पार्ट यहाँ पर कैसे इंपॉर्टेंट है, देखिए कई बार क्या होता है, आपने बिल्कुल नई जीमेल क्रिएट की और आपने उस पर एक Google Business Profile बना दिया, तो गूगल को वो ट्रस्ट बिल्ड नहीं होता है, कई बार उससे वेरिफिकेशन नहीं होता है, सस्पेंशन हो जाती है। लेकिन जब आप किसी एजेंसी के थ्रू इस काम को करवाते हैं तो एजेंसीज में क्या रहता है, वो अपनी ईमेल आईडी से काफ़ी सारे बिजनेसेस को ऑलरेडी हैंडल कर रहे होते हैं, उनकी जीमेल आईडी का एक पूरा हिस्ट्री रहता है। अगर आपकी जीमेल भी पुरानी है, उसका एक पुराना हिस्ट्री है, उस पर आपने यूट्यूब चैनल बनाया है या उसके थ्रू आपने Facebook अकाउंट बना रखा है, आपकी ओल्ड एक ईमेल है तो तो ठीक है। अगर बिल्कुल नई ईमेल है तो उसकी हिस्ट्री नहीं रहती है। बट अगर आप किसी एजेंसी के से करवाते हैं तो उनकी एक हिस्ट्री रहती है, अकाउंट्स को मैनेज करने की भी हिस्ट्री रहती है। वैसे तो हिस्ट्री होगी ही, बट अकाउंट को मैनेज करने की जो हिस्ट्री है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है। उसमें अगर आप उनके थ्रू वेरिफिकेशन कराते हैं तो कई बार वेरिफिकेशन के जो ये मेथड्स हैं, इसमें बहुत ही सिंपल से मेथड से भी वेरिफिकेशन हो जाता है। फ़ोन, एसएमएस या फिर ईमेल से, वो लाइव कॉल या वीडियो रिकॉर्डिंग पे नहीं जाना पड़ता। वीडियो रिकॉर्डिंग और लाइव कॉल में थोड़ी सी दिक्कतें आती हैं लोगों को, कई बारी कुछ रह जाता है, कभी कुछ रह जाता है, तो ये थोड़ा सा प्रॉब्लमेटिक होता है कई बारी। क्यों लाइव कॉल में तो उस पर्टिकुलर लोकेशन पे आपको मौजूद होना चाहिए, तो अगर आप किसी से करवा रहे हैं तो फिर वहाँ पे आ, किस तरह से उसको मैनेज करना है, ये सब चीज़ें प्रॉब्लमेटिक होती हैं। तो अगर आप किसी एजेंसी से करवाते हैं, उनका ऑलरेडी एक जीमेल अकाउंट है जिस पे ऑलरेडी एक हिस्ट्री है मैनेज करने की, तो वेरिफिकेशन ईजी होता है। हालांकि मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि वो आपको करवा कर दे ही देंगे, बट कई बार ईजी हो जाता है, बहुत ही सिंपल से प्रोसेस के अंदर हो जाता है। तो डिफ़िकल्ट वाले तो हम करते ही हैं, राइट।
और इसके बाद है अगर आपने सोशल मीडिया पर आपका बिजनेस पहले से एग्जिस्ट करता है, आपने ये सब साइटेशन का ये पार्ट है, जैसे कि वेबसाइट होना या फिर डोमेन स्पेसिफिक ईमेल होना, तो ये ट्रस्ट बिल्ड कर देता है। तो आप अगर अपना बिजनेस बना रहे हैं, गूगल पे लेके जा रहे हैं, तो आप अपने सोशल मीडिया अकाउंट्स बनाकर रख लें। Facebook है, Twitter है, इंस्टा है, यूट्यूब है, वहाँ पर कुछ पोस्ट भी कर दें। कुछ पोस्ट करेंगे तो फिर वेरिफिकेशन ईजी हो जाएगा। हालांकि इसके अंदर एक पॉइंट मैंने ऐड नहीं किया है, बट वो तो मस्ट हैव रिक्वायरमेंट है। जैसे कि आप कोई बिजनेस है और आपके पास सारे जो डॉक्यूमेंट्स हैं वो होने चाहिए, बट वो ज़्यादातर तब की बात आती है जब कोई सस्पेंशन का इशू आ गया या फिर वेरिफिकेशन हो ही नहीं रहा, ठीक है, या फिर हमें लाइव कॉल या फिर वीडियो रिकॉर्डिंग के टाइम पे कुछ अपलोड करना पड़ रहा है तो उसमें, लेकिन वो भी बहुत इंपॉर्टेंट है। आपके पास जितने भी बिजनेस से रिलेटेड आपका जो जो भी जैसे उद्यम हो गया या सर्टिफिकेट हो गया तो वो होने चाहिए। और आपका एक यूटिलिटी बिल होना चाहिए, वो कोई भी बिल हो सकता है, आपका फ़ोन का बिल है, ब्रॉडबैंड का बिल है, या फिर आपका जो रेंट एग्रीमेंट है। तो ये चीज़ें अगर आपके पास हैं तो फिर वेरिफिकेशन जो है वो ईजी रहता है। तो डॉक्यूमेंट्स भी मस्ट हैव हैं, ठीक है, लेकिन उनकी ज़रूरत बाद में पड़ती है। अगर ये सारे स्टेप्स फॉलो कर लेंगे तो शायद उनकी ज़रूरत ना भी पड़े, बट वो होने चाहिए। नेक्स्ट है, अगर आप जब भी वेरिफिकेशन के लिए जाएं तो जो भी फ़ोन नंबर आपने वहाँ पर ऐड किया है वो एक्टिव होना चाहिए। ऐसा नहीं है कि आपका जो वॉइस कॉल पे जा रहा है, मैसेज जा रहा है और आप उस फ़ोन को आप मतलब नहीं ले पा रहे हैं, तो फ़ोन नंबर आपका प्रॉपरली एक्टिव होना चाहिए। नेक्स्ट इसके अंदर है fill out everything including photos. तो जब आप Google business profile create करते हैं तो आपको हर फील्ड जिसमें आपके पास डेटा है या नहीं भी है, अगर नहीं है तो नो कर दीजिए, तो आपको हर फील्ड फिल कर लेनी है। फोटोज़ भी अपलोड करने हैं, जितने भी एट्रीब्यूट्स हैं उनको फिल करना है ताकि वेरिफिकेशन जो है वो ईजी हो जाए। कोई भी चीज़ को आप छोड़ेंगे नहीं तो वेरिफिकेशन आपका हो जाएगा। Do not make so many changes. अब ये वेरिफिकेशन से पहले और बाद दोनों की ही बात है। जब आप कोई प्रोफाइल बनाते हैं तो अगर वेरीफाई हो गया है तो भी बहुत सारे चेंजेस एक ही बार में ना करें, अगर वेरीफाई नहीं हुआ है तो भी ना करें। जब आपने प्रोफाइल बनाई तो एक बार उसको थोड़ा सेटल होने दें, वेरिफिकेशन के बाद भी उसको थोड़ा सेटल होने दें, क्योंकि जो रियल बिजनेसेस होते हैं वो बहुत सारे चेंजेस नहीं करते हैं, तो आपको भी बहुत सारे चेंजेस एकदम से नहीं करने हैं। अदरवाइज गूगल को लगता है कि कोई स्पैम है, कोई आ, आपके अकाउंट को हैक कर रहा है या इस तरह से, तो उस तरह से आपकी चीज़ें नहीं करनी है। आपने आ, बहुत ही स्लोली अगर कोई चेंज करना है तो एक चीज़ इंप्लीमेंट करना है, उसके काफ़ी टाइम के बाद दूसरा चेंज इंप्लीमेंट करना है, तो इस तरह से इसको थोड़ा स्लोली लेकर अगर आप चलेंगे तो वेरिफिकेशन रहेगा, अदरवाइज री वेरिफिकेशन के लिए भी आपको जाना पड़ सकता है।
मान लीजिए आप कोई ईजी मेथड से आपका वेरिफिकेशन हो गया, लेकिन आपने बहुत सारे चेंजेस एकदम से कर दिए, तो हो सकता है आपको रीवेरिफिकेशन भी इसके अंदर करना पड़े। अब इसके बाद हम आ जाते हैं कि आपका जो है सर्विस बिजनेस है या हाइब्रिड बिजनेस है, ठीक है। तो इस केस के अंदर आपको क्या करना पड़ेगा, देखिए सर्विस बिजनेस का मतलब हो गया जो प्लम्बर हो गए या फिर जो इस तरह से जो आपकी लोकेशन पे जाके आपको कुछ सर्विस दे रहे हैं, बट उनके पास उनका कोई फिजिकल स्टोर नहीं है या शॉप नहीं है, तो वो सारे सर्विस बिजनेस में आते हैं। अब सर्विस बिजनेस किस तरह से वेरिफिकेशन कर सकते हैं? अब सर्विस बिजनेस वेरिफिकेशन के लिए या उनके पास कोई स्टोर ही नहीं है, तो मतलब उनके पास कोई एड्रेस ही नहीं है। अगर उनके पास कोई एड्रेस नहीं है तो फिर वो वेरीफाई कैसे करेंगे उस पर्टिकुलर जगह को? तो उसके लिए गूगल क्या कहता है कि आपको अपनी सर्विस लोकेशन को दिखाना है, जिसका मतलब ये है कि आपको आप जिस एरिया में अपनी सर्विसेज को प्रोवाइड करते हैं वहाँ का एरिया आपको दिखाना है। वो स्ट्रीट्स हो सकती हैं, वो कोई बिजनेस लोकेशन हो सकती है, ठीक है। और वहाँ पर जाकर अगर आप दिखाते हैं तो उससे भी आपका बिजनेस जो है वेरीफाई हो जाएगा। साथ ही मान लीजिए आप कहीं पर सर्विस दे रहे हैं, तो सर्विस देने के बाद कई बार आपने देखा होगा कि जो सर्विस देने वाले आपके आते हैं घर पे लोग, जैसे कोई फ़िल्टर रिपेयर वाला आ गया तो वहाँ पर वो एक टैग सा लगा देते हैं, तो उस तरह के टैग्स की फ़ोटोज़ जो हैं आप ले सकते हैं। तो आपको छोटे टैग्स बनवाने हैं, जैसे मान लीजिए आपने कहीं पे फ़िल्टर रिपेयर किया तो वहाँ पर आप एक टैग लगाएं और फिर उसकी आप फ़ोटो ले सकते हैं। या फिर जैसे आपने पेंट का कुछ वर्क किया तो वहाँ पर आप छोटा सा मेंशन कर सकते हैं। कुछ प्लम्बिंग का किया तो रिपेयर्ड बाय ऐसा करके आप छोटा सा एक टैग वहाँ पर लगा सकते हैं, तो उसकी फ़ोटो आप वहाँ पर लगा सकते हैं। तो यानी कि अपने कस्टमर की लोकेशन का भी जो है वो वहाँ पर ऐड किया जा सकता है। अगर आपने अपने बिजनेस के नाम पे आ, कुछ यूनिफॉर्म बना के रखी है या आपके इक्विपमेंट्स हैं या फिर आपका जो सर्विस व्हीकल अगर कोई है, जैसे आपके पास कोई बाइक है या फिर कोई गाड़ी है, कोई वैन है, उसके ऊपर भी आप ब्रांडिंग कर सकते हैं, आप अपने बिजनेस का नेम अच्छे से लिख कर रख सकते हैं, तो वो चीज़ भी आप जो है रिकॉर्ड कर सकते हैं। ये सर्विस बिजनेस के लिए बेसिकली अप्लाई होता है और ये तब की बात है जब मोस्टली आपको वीडियो रिकॉर्डिंग वगैरह करके रखनी पड़ती है या भेजनी पड़ती है। इसका वीडियो बनाकर फोटोज़ की जगह पे अपलोड भी कर सकते हैं। Record yourself providing service, तो मान लीजिए आप कहीं पर सर्विस दे रहे हैं, आप मान लीजिए फ्लोर क्लीनिंग का अगर आपका वर्क है तो फ्लोर क्लीनिंग करते हुए आपको वीडियो रिकॉर्ड करना है और आपको वो पर्टिकुलर टास्क करते हुए वीडियो रिकॉर्ड करना है। आपको खुद को या किसी के फेसेस को रिकॉर्ड करने की ज़रूरत नहीं है, मतलब आप काम कर रहे हैं और काम करते हुए आपको रिकॉर्ड करना है और ये चीज़ इसके अंदर ज़रूरी है। इसके बाद आता है आपके रजिस्ट्रेशन पेपर्स। जब आपको ऐसा कुछ ऑप्शन आता है तो आपको अपने पेपर्स का वीडियो, इनवॉइसेस, यूटिलिटी बिल्स, ये सब का जो है एक आ, जो है वीडियो बनाकर वो है अपलोड कर सकते हैं। तो ये सारे ऑप्शन जो हैं ये सर्विस बिजनेस पे अप्लाई होते हैं जो जिनके पास फिजिकली कुछ ऑप्शन नहीं है। और हाइब्रिड बिजनेस के अंदर तो वो आ गए जो सर्विस भी प्रोवाइड करते हैं और जिनके पास फिजिकल स्टोर भी है। तो ये तो अपने इसमें जब वीडियो वेरिफिकेशन की बात आती है, क्योंकि बाकी सारे जो भी प्रोसेस है ना वो सिंपल है। जैसे कि अगर हम बात करें ईमेल, फ़ोन, पोस्ट कार्ड या फिर ये सारे फ़ोटो अपलोड, तो ये सारे सिंपल। लेकिन वीडियो वेरिफिकेशन या वीडियो रिकॉर्डिंग या लाइव कॉल के टाइम पे आपको इन चीज़ों की ज़रूरत पड़ती है। तो भले ही वो फिजिकल स्टोर हो, हाइब्रिड हो। तो जब आपको वीडियो रिकॉर्ड करने के लिए बोला जाएगा तो आपको अपने सराउंडिंग एरिया का वीडियो लेना है। जैसे कि आप शॉप के बाहर खड़े हैं, शॉप का साइनेज आप दिखा सकते हैं और थोड़ा सा इधर वहाँ पर कोई ऑलरेडी जो बिजनेस है उनका दिखाएं एरिया, इधर जाएं, इधर को जाएं, रोड दिखाएं, फ्रंट बैक, यानी कि क्लियर हो जाए कि आप रोड पे हैं, आपके आसपास कोई आ, ऐसा लैंडमार्क है जो पहले से काफ़ी नोन है तो उसका वीडियो आप बनाएं। बिजनेस नेम दिखाएं अपना साइन बोर्ड के ऊपर, आप बाहर खड़े होकर आपका बिजनेस का नेम है वो साइन बोर्ड पे लिखा होना चाहिए। और अंदर जाकर वो एरिया एक्सेस करें जिसकी एक्सेसिबिलिटी ऑनर को या स्टाफ को रहती है, उसको अनलॉक करें, कैश रजिस्टर को ऑपरेट करें। मतलब आप ये दिखाना है कि हाँ ये मेरा ही बिजनेस है, क्योंकि कोई और आपको अपने, अगर आपका नहीं है तो कोई और आपको उस जगह पर जाने नहीं देगा। तो ये है वीडियो वेरिफिकेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से हाइब्रिड के अंदर मैंने ऐड किया। अदरवाइज तो सिंपल ही रहता है, आपको सिंपली फ़ोन में मैसेज आ गया और आपने वहाँ पर मैसेज फिल करना है। तो ये सारी चीज़ें हैं जिससे आप अपने बिजनेस को बहुत ही ईजीली वेरीफाई करवा सकते हैं। और अगर कुछ सस्पेंशन का इशू आता है तो आप उसके अंदर अप्लाई कर सकते हैं। इसमें एक चीज़ आप कर सकते हैं, आ, मैं आपको एक यूआरएल दिखाता हूँ। तो गूगल ने बेसिकली एक टूल दिया हुआ है वेरिफिकेशन के लिए। तो आप ये जो यूआरएल पे जाएंगे तो आप यहाँ पर जाकर चेक कर सकते हैं। आपको यहाँ पर अपना ईमेल एंटर, मतलब जिस ईमेल पे आपका बिजनेस है तो वो एंटर उसी से लॉगिन किया होना चाहिए। यहाँ पर आपसे ईमेल पूछा जाएगा, यहाँ पर आपको कंफर्म करना है और कंफर्म करने के बाद आपका Google Business Profile आ जाएगा। तो वहाँ पर आपका वेरिफिकेशन का स्टेटस जो है आप चेक कर सकते हैं। तो I hope आपको वेरिफिकेशन ईजी किस तरह से बनानी है ये पता चल गया होगा। कोई डाउट है वेरिफिकेशन में कुछ इशू आ रहा है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दीजिएगा। मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो के अंदर।